अब सिंपल सी बात है फ्रेंड्स, आपने यहाँ पे WhatsApp चलाते समय या WhatsApp बिजनेस को यूज़ करते समय वहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन के अगेंस्ट कोई एक्टिविटी की होगी, इस वजह से अभी आपका WhatsApp है जो WhatsApp बिजनेस है वो यहाँ पे बैन हुआ होगा। अब बैन होने के बाद सिंपल सी बात है फ्रेंड्स, क्या एरर आ रहा है वो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैं एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे मैं यूज़ अ डिफरेंट नंबर पे क्लिक कर देता हूँ एंड फ्रेंड्स यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। ओके, मेरे एक फ्रेंड को यहाँ पे मेरे सब्सक्राइबर को एक प्रॉब्लम आ रही है, उनका भी यहाँ पे WhatsApp बैन हो चुका है। तो मैं यहाँ पे जैसे मोबाइल नंबर डाल देता हूँ एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ, तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे सामने आ जाता है यहाँ पे ये वाला एरर। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है this number is ban from using WhatsApp, contact support for help. Friends यहाँ पे यही सेम एरर आपको आ रहा है एंड आपका WhatsApp यहाँ पे अभी भी बैन है, UNBAN नहीं हुआ है। बिल्कुल सही समय पे सही वीडियो पे क्लिक करके आप वीडियो देख रहे हैं। आज के इस वीडियो में यही जानेंगे इस एरर का क्या solution है, कैसे फ्रेंड्स अपने WhatsApp को UNBAN कर सकते हो, कब तक आपका WhatsApp UNBAN हो जाएगा, सब कुछ जानकारी आज के इस वीडियो में बताने वाला। अब सीधे solution की बात कर लेते हैं। solution कौन सा, परमानेंट solution की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स। जो अभी अपने एक्टिविटी की जो WhatsApp के अगेंस्ट थी वो एक्टिविटी आपको रिटर्न नहीं करनी, नहीं तो फ्रेंड्स WhatsApp टीम आपका जो नंबर है वो परमानेंट बंद कर देगी। इस वजह से आप यहाँ पे दोबारा WhatsApp ओपन करने जाएंगे, वहाँ पे रिव्यू के लिए भेजने जाएंगे, रिपोर्ट करेंगे, हेल्प मांगेंगे, तो वहाँ पे आपको कोई भी हेल्प नहीं मिलने वाली है। मतलब फ्रेंड्स जो WhatsApp नंबर है वो UNBAN होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। फिर भी फ्रेंड्स कुछ ऐसे स्थिति है जहाँ पे फ्रेंड्स बड़ी आसान से जो आपका परमानेंट WhatsApp है वो भी यहाँ पे UNBAN होता है, तो वहाँ पे भी फ्रेंड्स आपको तीन या चार मंथ तक भी रुकना पड़ सकता है। अब solution की बात करते हैं फ्रेंड्स। अब WhatsApp बिजनेस का जो आपका नंबर है काफ़ी इंपॉर्टेंट नंबर था, वो यहाँ पे बैन हो गया। अब फ्रेंड्स ये तो यहाँ पे ग्रुप के वजह से बंद हुआ होगा या आप कुछ मार्केटिंग कर रहे होगे वहाँ पे WhatsApp बिजनेस में, उनके कुछ टर्म एंड कंडीशन है, उनके अगेंस्ट कोई एक्टिविटी की होगी, तो वो तो मुझे पहले तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं एंड वो भी एक्टिविटी आपको WhatsApp बिजनेस यूज़ करते समय फिर से नहीं करनी है। अब फ्रेंड्स आगे मैं जो तरीका बताने वाला हूँ उसे आपको ध्यान से फॉलो करना है, ध्यान से समझना है एंड उसके बाद ही फ्रेंड्स जो तरीका है वो अप्लाई करना है। एंड तक देखना है, एंड में भी फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आपको पता चलने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स तरीका जानते हैं। यहाँ पे आपको WhatsApp बिजनेस को ओपन कर लेना है। मैं WhatsApp बिजनेस को ओपन करता हूँ। WhatsApp business ऑलरेडी अनइंस्टॉल किया है तो उसे इंस्टॉल करके ओपन करिए। ओपन करने के बाद एग्री कंटिन्यू पे क्लिक करिए, यूज़ अ डिफरेंट नंबर इसके ऊपर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो भी आपका बैन WhatsApp नंबर है वो सिंपली यहाँ पे आपको डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद सिंपल सी बात है, वहाँ पे आपको एरर तो शो होने वाला है।
अब फ्रेंड्स जो आगे तरीका बताने वाला उसे ध्यान से देखना है। अब तरीका देखने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना है फ्रेंड्स, 500 लाइक के टारगेट को ज़रूर कंप्लीट करना। एक हेल्पफुल वीडियो के लिए आपको लाइक तो करना ही चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम आगे के स्टेप फॉलो करते हैं। सिंपल से स्टेप है, यहाँ पे सपोर्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उससे पहले फ्रेंड्स इस प्रॉब्लम का आपको स्क्रीनशॉट निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट निकाल लेता हूँ। स्क्रीनशॉट मैंने निकाल लिया। अब आगे क्या करना है, सिंपली सपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद प्लस के ऊपर क्लिक करके जो हमने स्क्रीनशॉट निकाला था उसे बस यहाँ पे फोटोज़ पे क्लिक करके ऐड कर लेना है। ऐड मैंने कर लिया। अब आगे आपको फ्रेंड्स यहाँ पे इस डब्बे में एक रिपोर्ट आपको पेस्ट करना है। अब रिपोर्ट क्या पेस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक रिपोर्ट लिख के रखा था जो यहाँ पे WhatsApp बिजनेस चलाते समय आ, मेरे फ्रेंड के हाथों से गलती हो गई थी। तो वो यहाँ पे मैंने ट्रांसलेट किया गूगल ट्रांसलेट में जाके, वहाँ पे ट्रांसलेट किया इंग्लिश में एंड वो मैंने यहाँ पे बस पेस्ट कर दिया। तो इस तरह से आपको करना है। अब यहाँ पे ऊपर एक लाइन आपको लिखनी, help my WhatsApp number has been ban. जो भी फ्रेंड्स कितने दिन यहाँ पे पहले आपका बैन हो गए वो पहले मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं एंड वो यहाँ पे आपको डाल देना है। मेरा फ्रेंड का फाइव डेज़ एगो बैन हो गया था वो मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब नीचे और मैंने यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दी, जैसे कि यहाँ पे जो टर्म एंड सर्विसेज है एंड जो टर्म एंड कंडीशन है WhatsApp के वो हमने नहीं पढ़े थे, जिस वजह से जाने अनजाने में मेरे से यहाँ पे गलती हो गई। ऐसे डिटेल में मैंने यहाँ पे बता दिया। तो ऐसे फ्रेंड्स आपको ट्रांसलेट करना है एंड सही तरीके से यहाँ पे आपको रिपोर्ट में यहाँ पे डाल देना है। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया। अब आगे क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद बस यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन है this doesn't answer my question, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको जीमेल के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही फ्रेंड्स आप यहाँ पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नीचे जो भी आपका बैन WhatsApp नंबर है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माय बैन WhatsApp, जो भी नंबर है फ्रेंड्स वो यहाँ पे आपको डाल देना है। तो फ्रेंड्स आगे मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दिया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको क्या करना है, मोबाइल नंबर आपका यहाँ पे आपको डाल देना है। नीचे आपके डिवाइस की सब जानकारी यहाँ पे आती है, जैसे कि ऐप में यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कौन सा WhatsApp यूज़ कर रहे हैं, WhatsApp को तुरंत पता चल जाता है। तो WhatsApp काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट होता है, वो सब जानकारी आपसे यहाँ पे बड़ी आसानी से ले सकता है। तो इसके लिए फ्रेंड्स जो भी आप रिपोर्ट डालते हो, जो जो भी फ्रेंड्स आपने गलतियाँ की वो यहाँ पे आपको एक्सेप्ट कर लेनी है एंड वो यहाँ पे आपको डाल देनी है। एंड उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको रिपोर्ट को बस सेंड कर लेना है। अब रिपोर्ट जैसे आप सेंड कर लेते हैं तो सेंड करने के बाद यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं करना है, WhatsApp को ऐसे ही छोड़ देना है। अब फ्रेंड्स जो आपका ईमेल है वो WhatsApp के पास जाएगा। अब उसके बाद फ्रेंड्स वो आपके नंबर को चेक करेंगे, आपके रिपोर्ट को भी देखेंगे, हाँ हाँ आपने यहाँ पे ये जो गलती है वो यहाँ पे एक्सेप्ट कर ली है, जो इनवाइट एक्टिविटी आपने की है वो आपसे जाने अनजाने में हुई है, ऐसे यहाँ पे डायरेक्टली WhatsApp को पता चल जाता है। जिसके बाद यहाँ पे WhatsApp डिसाइड कर लेता है कि आपका जो नंबर है वो UNBAN करना चाहिए।
तो सिंपल सी बात है फ्रेंड्स, वो भी वहाँ पे भी फ्रेंड्स लोग होते हैं जो हमारे यहाँ पे थोड़ी समस्या जान सकते हैं। तो यहाँ पे आप यहाँ पे गलती बताएंगे तो फ्रेंड्स हंड्रेड परसेंट जो आपका WhatsApp है वो UNBAN हो जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे इस सभी प्रोसेस को कितना टाइम लगता है, रिव्यू करने के बाद 24 फोर आवर्स यहाँ पे आपको वेट करना पड़ता है, मतलब एक दिन तक यहाँ पे आपको वेट करना है। तब तक कोई भी एक्टिविटी आपको नहीं करनी है, ना किसी जगह पे आपको रिव्यू को भेजना है, ना बार बार आपको WhatsApp पे ईमेल करना है। ऐसे आप करेंगे तो यहाँ पे आपके चांसेस काफ़ी कम हो जाएंगे, आपका जो WhatsApp है वो वहाँ पे बैन ही रहेगा। ओके, अब फ्रेंड्स यहाँ पे भी आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो हेल्प लगा तो वीडियो को लाइक करके 500 लाइक के टारगेट को प्लीज़ कंप्लीट करना। वैसे इस तरह के हेल्पफुल वीडियो के लिए आपको लाइक तो करना ही चाहिए। अब जाते जाते फ्रेंड्स और कोई प्रॉब्लम आ रही है WhatsApp बैन रिलेटेड या और कोई भी आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। कमेंट करते ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करना। जाते जाते किसी को कोई अकाउंट रिकवर करना है तो MH creator account recovery आप सर्च कर सकते हैं। या फ्रेंड्स WhatsApp बैन के रिलेटेड भी वीडियो देखना है तो WhatsApp ban space MH creator ज़रूर सर्च करना, मेरे कई सारे वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे। बट अभी के लिए आप कोई भी स्टेप फॉलो ना करें फ्रेंड्स, अभी आपको एक दिन वेट ही करना है, उसके बाद यहाँ पे चेक करना है एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। अब जाते जाते कोई भी अकाउंट रिकवर करना है, स्क्रीन के ऊपर की प्लेलिस्ट आप देख सकते हो। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.